जय हिंद, Future Of India पर आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है हिमांशु कुमार और इस वीडियो में आज डिस्कस करने जा रहे हैं MPS Infotecnics limited company के बारे में। हम सभी जानते हैं कि MPS Infotecnics का एक और नाम है जिसको हम लोग Visesh infotechnics के नाम से जानते हैं, यानी कि दो नाम है लेकिन कंपनी एक ही है, तो अलग अलग नाम से यूट्यूब पर इसके बारे में वीडियो बनता रहता है, तो आपको कन्फ्यूज नहीं होना है। चाहे MPS Infotecnics कहें या Visesh infotechnics कहें, कंपनी एक ही है। देखिए, अभी तो वैसे कुछ लोगों को इसमें लॉस हो रहा होगा, लेकिन फिर भी अभी शेयर प्राइस में अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल रही है। तो इसके बेसिस पर बताऊंगा कि आपको यदि इसमें इन्वेस्टमेंट है तो आपको इस कंपनी के शेयर को क्यों होल्ड करना चाहिए, इसमें अच्छी खासी तेज़ी आएगी और वो रैली यानी कि अच्छी खासी जो तेज़ी की मैं बात कर रहा हूँ क्यों आएगी, इसके बारे में भी जानेंगे। देखिए, MPS Infotecnics का भी वर्तमान का जो शेयर प्राइस आप देख सकते हैं साठ पैसा के आसपास चल रहा है। हालांकि पिछले छः माह में देखेंगे तो छः माह में तकरीबन बीस परसेंट का इसमें लॉस दिखा रहा है और एक माह में भी देख लीजिए तो एक माह में मतलब पिछले एक माह से इस स्टॉक में तेजी आना शुरू हुआ है तो बीस परसेंट का रिटर्न एक माह में देखने को मिला है। एक सप्ताह में भी देखेंगे तो एक सप्ताह का रिटर्न अभी इसमें शो नहीं कर रहा है। एक दिन के रिटर्न देखें तो दस दस परसेंट का तेजी तकरीबन एक एक दिन में देखने को मिल रहा है। अब चलिए आपको लॉन्ग टर्म इसके चार्ट पर लेकर चलते हैं। तो ये इस कंपनी का पाँच साल का चार्ट आपके सामने ओपन है। ये जो पूरा आप चार्ट देख रहे हैं ये टोटली पाँच साल का चार्ट है। पाँच साल के चार्ट में देखेंगे यानी कि जो लंबी अवधि में देखेंगे तो इस कंपनी में जो तेजी आया था वो पिछले साल आया था, यानी कि दो हज़ार बाईस में आया था। और आप देख सकते हैं कि यहाँ से ये प्राइस उठना शुरू हुआ और कितना ऊपर तक गया। ये जो हाई लगाया है तकरीबन एक रुपया सत्तर पैसा के आसपास का, तकरीबन दो रुपये का हाई लगाया था पिछले साल जनवरी में। लेकिन पिछले साल जनवरी में हाई लगाने के बाद आप देख सकते हैं यदि एक साल का मैं इस चार्ट खोलूँ तो पिछले साल जनवरी में जो इसने अपना हाई लगाया था एक रुपया सत्तर पैसा, उसके बाद से प्राइस कंटिन्यू कंटिन्यू डाउन आया है। तो अब डाउन आया अलग अलग कारण रहा, लेकिन जैसे मैंने अभी कहा कि अभी आप देख सकते हैं कि इस स्टॉक में तकरीबन नौ परसेंट के आसपास तेज़ी देखने को मिली है। और ये तेज़ी पिछले जैसे मैंने यहाँ पर बताया कि एक एक महीने से इसमें तेज़ी देखने को मिल रही है, तो ये तेज़ी अब इसमें कुछ दिनों तक बरकरार रहेगी, कम से कम जनवरी फरवरी भर तो ज़रूर बरकरार रहेगी। और अभी कमाल की बात यह है कि ये स्टॉक जब आप देखेंगे तो ये जो इसका लेवल है, ये वाला लेवल, इससे अभी इसका प्राइस ऊपर है, यानी कि इस लेवल तक प्राइस नीचे नहीं आया है। और जैसे मैंने बताया कि अभी एक एक दिन में जब इस स्टॉक में नौ नौ परसेंट की तेज़ी देखने को मिल रही है तो प्राइस इसका जो अभी यहाँ पर चल रहा है यहाँ तक आएगा, इसकी संभावना बहुत कम है, क्योंकि अभी जो तेज़ी देखने को मिल रही है तो यहाँ से प्राइस और ऊपर जाएगा, न कि नीचे आएगा। अब देखिए, आपको मैं बता रहा हूँ एक साल के चार्ट पैटर्न पर जो आप देखेंगे तो आपको यहाँ से देखेंगे तो ज़्यादा गिरावट देखने को मिलेगा, लेकिन अभी आप एक बात ध्यान देंगे अगर तो आपको पाएंगे कि अभी इस स्टॉक का प्राइस जितना गिरना था ऑलरेडी गिर गया, यहाँ तक गिरा है। इसके बाद से प्राइस इसका सपाट चल रहा है, यानी कंसोलिडेशन रेंज में चल रहा है। और जब इसमें तेज़ी आ गया है तो कंसोलिडेशन रेंज से जब ये बाहर निकलेगा तो इसका प्राइस ऊपर की तरफ जाएगा। तो जहाँ जहाँ पर आपने बाई किया होगा इस कंपनी के स्टॉक को, मान लीजिए यहाँ कुछ लोग यहाँ पर बाई किए होंगे, कुछ लोग यहाँ पर बाई किए होंगे, कुछ लोग यहाँ पर बाई किए होंगे, तो जैसे जैसे इसका प्राइस ऊपर जाएगा वहाँ वहाँ पर अपना प्रॉफिट बुक करते जाएगा। यानी कि यदि आपको लॉस हो रहा है तो अपना शेयर बेच के निकल जाएगा, या यदि आपका नजरिया लंबी अवधि का है तब आप इस स्टॉक में बने रह सकते हैं, तब तो आपको कुछ सोचने की बात नहीं है। लेकिन सवाल है कि क्या लंबी अवधि तक हमें इस स्टॉक में बने रहना है, ये डिपेंड करता है कंपनी काम क्या करती है, कंपनी का फंडामेंटल कैसा है, इन सब चीज़ों पर। तो एक नज़र उस पर भी डाल लेते हैं। तो देखिए visesh infotechnics जिसको mps infotech के नाम से जानते हैं, ये कंपनी देखेंगे तो आईटी सेक्टर से बिलोंग करती है, यानी कि आईटी सेक्टर में काम करने वाली एक छोटी सी कंपनी है जिसका मार्केट कैप सिर्फ 208 करोड़ के आसपास है। देखिए इस कंपनी का मार्केट कैप जिस लिहाज का है उसके हिसाब से शेयर प्राइस थोड़ा और ज़्यादा रहता तो बेहतर रहता, लेकिन शेयर प्राइस में तेज़ी नहीं आने के पीछे वजह है कि कंपनी का जो आर ओ ई है और आर ओ सी है दोनों निगेटिव में है, और जब तक ये दो चीज़ निगेटिव में होता है तो कंपनी के शेयर प्राइस में भले अभी जैसे मैंने बताया कि नौ नौ परसेंट की तेज़ी देखने को मिल रही है, लेकिन लॉन्ग टर्म में ये ग्रोथ सस्टेन रहेगा कि नहीं ये कहना काफ़ी मुश्किल है, क्योंकि रिटर्न ऑन इक्विटी और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉय दोनों निगेटिव में है, और जब निगेटिव में है तो बहुत समय लग सकता है इसके पॉजिटिव में आने में, और जब तक रिटर्न ऑन इक्विटी पॉजिटिव नहीं आएगा आपका जो इन्वेस्टमेंट है उस पर अच्छा खासा रिटर्न मिलेगा ऐसा कहना थोड़ा मुश्किल होता है। अब यहाँ पर देखिए यदि कंपनी के प्रोज और कॉन्स की बात करें तो प्रोज में सिर्फ दो ही प्रोज है। एक तो कंपनी डेप्ट फ्री है और जैसे मैंने बताया कि कंपनी का शेयर प्राइस इसके बुक वैल्यू से कम है, और दूसरा कॉन्स में देखेंगे तो इसकी निगेटिव बातें ज़्यादा है, जैसे इसका इंटरेस्ट रेट काफ़ी कम है, इस कंपनी का तीन साल में पुअर सेल्स ग्रोथ रहा है। यहाँ पर देखिए क्वार्टरली रिजल्ट की बात करते हैं तो क्वार्टरली रिजल्ट में आप देखेंगे तो पाएंगे कि इसका जो सेल्स है ये मतलब धीरे धीरे ना बढ़ा है ना कम हुआ है, एक क्वार्टर में बढ़ जाता है, एक क्वार्टर में कम हो जाता है। प्रॉफिट का भी वही हाल है, प्रॉफिट तो है नहीं, कंपनी पिछले कई क्वार्टर से आप देख सकते हैं कि लॉस में ही चल रहा है। अभी भी कंपनी तकरीबन एक लाख के आसपास लॉस में, एक लाख से थोड़ा ज़्यादा ही है। तो जब तक इस कंपनी का अच्छा सेल्स ग्रोथ नहीं होगा तब तक ये कंपनी प्रॉफिट में नहीं आएगी, और जब तक प्रॉफिट नहीं बढ़ेगा तब तक कंपनी का ये जो रिटर्न ऑन इक्विटी है ये रिटर्न ऑन इक्विटी जो है पॉजिटिव में नहीं आएगा, और तब तक शेयर प्राइस में तेज़ी नहीं आएगी। फिर भी यदि आपके पास इस कंपनी के शेयर्स हैं तो मैं आपको आ, मेरा जो सुझाव रहेगा वो यही रहेगा कि आपको इसमें होल्ड करना चाहिए, कम से कम इस साल के जनवरी फरवरी तक तो ज़रूर होल्ड करना चाहिए। हो सकता है कि जो अभी मार्केट में बुल रैली चल रहा है इसमें अच्छी खासी इसमें तेज़ी आ जाए, और जो लोग कम से कम इस लेवल पर बाई किए होंगे इस लेवल पर उनको उनकी लॉस की रिकवरी हो सकती है, जो लोग यहाँ तक भी बाई किए होंगे उनकी लॉस की भी रिकवरी हो सकती है। तो visesh infotechnics की यदि बात करें तो कोई नया इसमें अपडेट निकल कर सामने नहीं आया है, लेकिन इस कंपनी के बारे में जो जानकारी अभी थी और जो मोटा मोटी बात जानने को था मैंने आपको बता दिया है। फिर भी यदि लगता है कि यदि कुछ छूट रहा है और आपको कुछ और जानना है तो आप मुझसे comment पे पूछ सकते हैं, या पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो आप मुझे Instagram पे फॉलो कर लीजिए, जहाँ मैं सबकी बातों का तसल्ली से जवाब देता हूँ। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।